Friends, welcome to my YouTube channel Star Gaurav Education. दोस्तों, दैनिक भास्कर की ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ न्यूज आई है, तो ये न्यूज आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, इसमें लिखा है, मध्य प्रदेश में सरकारी और प्राइवेट स्कूल में ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षा एक साल बाद 26 जुलाई से सप्ताह में एक दिन खुलने जा रही हैं। ओनली एक दिन। एक दिन कैसे खुलेंगी वो हम आपको बता रहे हैं। आदेश जारी होने के बाद, हमने आपको इससे पहले जो लेटर भी आया था उसके बारे में बताया था, ठीक है। तो इसमें लिखा है, आदेश जारी होने के बाद पेरेंट्स से लेकर स्कूल संचालक तक इस आदेश के विरोध में आ गए हैं। यानी पेरेंट्स नहीं चाह रहे हैं कि हम एक दिन के लिए बच्चे को स्कूल पहुंचाएं और रिस्क में बच्चों को, को मतलब डालें, ठीक है। तो सभी का मानना है कि सप्ताह में एक दिन क्लास होने से पढ़ाई तो नहीं होगी, उल्टा पेरेंट्स पर फीस का बोझ बढ़ जाएगा। स्कूल यूनिफॉर्म से लेकर ट्रांसपोर्ट तक का अतिरिक्त खर्च बढ़ जाएगा। क्लास में छात्र पेरेंट्स की अनुमति के बाद ही शामिल हो सकें। शासन का यही आदेश पिछले आदेश की कॉपी है। यही कारण है कि अब इन्हीं सब बातों को लेकर निजी स्कूल संचालकों का अटेंडेंस सॉरी अनएडेड एसोसिएशन भी इसे लेकर जल्द ही मीटिंग करने जा रहा है। उसमें नई रणनीति तैयार की जाएगी। एसोसिएशन इसे शासन को देगा, ठीक है, इसके बाद ही कुछ हो पाएगा। ऐसे में अब सोमवार से स्कूल खुल तो ज़रूर जाएंगे, लेकिन क्लास लग पाएंगी या नहीं, स्थिति स्पष्ट नहीं हो पा रही है, ठीक है। स्कूल खोलने के पक्ष में देखिए आपको क्या लगता है, आप अपनी राय ज़रूर देना। देखिए यहाँ पर जो नेहरू नगर निवासी पुनीत अग्रवाल का कहना है कि सप्ताह में एक दिन स्कूल खुले या फिर महीने में महीने भर खुले, फीस तो पूरी ही देनी होगी। बच्चे की यूनिफॉर्म से लेकर ट्रांसपोर्ट तक का खर्चा बढ़ जाएगा। ऐसे में सिर्फ सप्ताह में एक दिन स्कूल भेजने से बच्चा कितना पढ़ पाएगा। सरकार का यह निर्णय गलत है। अभी तो वैसे भी हम स्कूल खोले जाने के पक्ष में नहीं हैं। बच्चों को वैक्सीन लगी नहीं है, अगर वह बाहर जाएगा तो बीमार हो सकता है। बच्चे एक दूसरे के संपर्क में ज़रूर आएंगे, इसीलिए अभी स्कूल नहीं खोलना चाहिए, इनका यह कहना है। और देखिए, स्कूल खुले लेकिन सख्ती ज़रूरी। जो चूना भट्टी में रहने वाले ममता मिश्रा का कहना है कि स्कूल खुलना बच्चों और पेरेंट्स दोनों के लिए अच्छा है। आउटडोर एक्टिविटी से बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास होता है, लेकिन सिर्फ एक दिन स्कूल लगना विकल्प नहीं है। सभी तरह की सावधानियों के साथ ज़्यादा दिन के लिए स्कूल खुलना चाहिए। हाँ, फीस का मुद्दा सबसे अहम है। सरकार को इसके बारे में कुछ सोचना होगा ताकि स्कूल खुलें तो बच्चे पढ़ सकें और पेरेंट्स पर आर्थिक बोझ ना बने। तो आपका इसके बारे में क्या कहना है, तो प्लीज़ आप कमेंट में बताएं कि स्कूल खुलने चाहिए या फिर नहीं। देखिए, स्कूल संचालक क्या कह रहे हैं, एक दिन में अच्छा तो ऑनलाइन ही सही है। यानी उनका कहना है कि एक दिन से जो क्लास ले रहे हैं उससे अच्छा ऑनलाइन ही सही है। यानी बेसेंट स्कूल के संचालक मोहित यादव ने बताया ऑर्डर कल ही आए हैं, ऐसे में स्कूल खोलने को लेकर अभी प्लान नहीं हुआ है। क्लास के हिसाब से 50 परसेंट बच्चों को बैठाएंगे। यदि कोई बच्चा पहली बेंच पर बैठा है तो एक छोड़कर तीसरी बेंच पर दूसरे बच्चों की सीट होगी। सरकार का एक दिन स्कूल बुलाने का डिसीजन ना बच्चों के हित में है और ना ही स्कूल वालों के। इससे अच्छा हुआ है ऑनलाइन ही पढ़ लेगा, क्योंकि ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन क्लास भी चलेंगी, इसीलिए टीचर पर दोहरा भार आ जाएगा। पिछली बार लॉकडाउन में जो 50 परसेंट के साथ खोला था वह अच्छा निर्णय था। स्कूल बस की बात करें तो उसे संचालित करना अभी संभव नहीं होगा, इसमें 50 परसेंट को ही लेकर आना है। ऐसे में पाँच दस बच्चों को लेकर आना संभव नहीं है, पेरेंट्स पर यह पड़ेगा बोझ।
मैं आपको एक ऐप के बारे में बताने वाला यह ऐप आपकी स्टडी में काफ़ी मदद करने वाला है, चाहे कोई क्वेश्चन हो, डाउट्स हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ में आ रहा हो, बोर्ड्स हो या जेईई नीट्स पढ़ाई में कोई दिक्कत आ रही हो, सबका सॉल्यूशन है फ्लो ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three step से। सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें और फ़ोन नंबर से साइन इन कर लें। अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या फिर टाइप करके सबमिट करें और फ्लो आपको 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पर कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट? इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए। Thank you.
So guys, अभी जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, फ्लो ऐप को डाउनलोड कीजिए।
देखिए पेरेंट्स पर क्या बोझ पड़ सकता है, इसमें लिखा है अभी सिर्फ ट्यूशन फीस ली जा रही है, क्लास खुलने के बाद ट्यूशन फीस के साथ अन्य तरह की फीस जुड़ जाएंगी। यही नहीं, इस बार पिछले की तुलना में करीब दस परसेंट का इजाफा कर दिया गया है। यूनिफॉर्म भी लेना है, यानी ड्रेस वगैरह। अभी बच्चों की ऑनलाइन क्लास होने के कारण यूनिफॉर्म आदि खरीदनी नहीं पड़ रही है। क्लास शुरू होने से बच्चा चाहे एक दिन के लिए स्कूल जाए, उसे यूनिफॉर्म लेना ज़रूरी होगा। घर से स्कूल आने जाने के लिए ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होगी। स्कूल से लेकर प्राइवेट स्कूल वाहन संचालक भी दो महीने का एडवांस लेते हैं। ऐसे में अभिभावकों को खुद ही बच्चों को स्कूल छोड़ने और ले लेने जाने होगा। ठीक है, तो अब देखिए इसीलिए एक दिन क्लास लगेगी। देखिए आप इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि ग्यारहवीं और बारहवीं की क्लास की सप्ताह में दो दो दिन क्लास रहेंगी। एक बार में सिर्फ पचास परसेंट बच्चों को ही बुलाया जाएगा। इस हिसाब से एक बच्चों को सप्ताह में सिर्फ एक ही दिन स्कूल बुलाया जाएगा, एक बच्चे को सप्ताह में सिर्फ एक ही दिन स्कूल बुलाया जाएगा। और हमने बताया भी था कि ग्यारहवीं की क्लास शायद गुरुवार को या फिर ऐसे ही बताया था उस पहले वाली वीडियो में। तो मतलब सीधा कहने का अर्थ है कि सप्ताह में एक दिन ही लगेगी क्लास। ठीक है, तो ये थी न्यूज़ दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों को वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपकी क्या राय है प्लीज़ कमेंट में आप जरूर बता दें। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।